हाई गैस तो हम फिर से खरिद कर लाएं है सेलवडी से आईफोन 11 तो खाइस हम इस बार सेलवड़ी से इस phone को गुड़ कंडिसिन्स में खरीद हैं और इस phone को गुड़ कंडिसिंस में खरीदने के साथ साथ प्राइस भी मेरे को काफी ज्यादा कम देखने को मिला है और इस फॉन के साथ मेरे को एक ओरिजिनल चार्जिंग एड़ेप्टर एंड डेटा के मिल भी दिया है हाला कि इसका वेब साइट के ऊपर इस आइफोन 11 का प्राइस 25000 के अंडर में है तो मैंने सुचा कि यार ह फीचर्स में सेल बड़ी से कोई भी आइफोन खरेदने के लिए सोच रहे हैं तो वाइस हम देर ही नहीं करेंगे सो चलिए लेट्स के स्टार्टेड तो गाइस कुछ इस तरी के से सेल बड़ी से हमारा फोन का पैकेज आया है तो हम उतना लेट नहीं करेंगे फटा-फट इसको कट कर लेते हैं क्यूंकि गैस मैं इसको पहले से ही कट कर चुका था देखा था कि हमारा प्रोड़क्ट सेल बड़ी से रियल में आया है कि नहीं क्यूंकि आज कलना काफी ज्यादा फ्रॉड भी होता है सो फाइंड आउट तो गैस मैं पैकेज को खोल लिये हैं इसके बार चार्जर भी दिया है लोग होने तो ऐसा तो लग नहीं रहा है कि इसके अंदर चार्जर है और मैं प्लोग को बता दूँ के सेल बड़ी के तरब से मेरे साथ बात हुआ था कि इस फोन को गूड कंडिसिंस में आप अगल लेंगे तो 86% अपको बैटरी हल देखने को मिले के अब देख सकते हैं के पूछ इस तरीके के हमारा फोन का बॉक्स को पैकेज किया गया तो चलिए हम फटाफट को खोल लेते हैं insert है कि तो आफ देख सकते हैं कि हमार सो औघ को देखने को मिल चुका है तो मैं इसको इस तरीके से बहुत कर लेता हूं awful आप देख सकते हैं को सों का बॉक्स इस तरीक है से दिखने को मिलेगा एद है्द्धर आप देख सकते हैं कि मेरे पास है आइफून 11 रेड कलर में 64G वाला वैरियन ओके और उसके बाद इसके अंदर रैप किया हुआ है हमारा चार्जर को तो हम इसको भी खोड़ लेते हैं तो गाइस अब देख सकते हैं कि पुरा का पुरा एक सेकन हैं चार्जिंग एडप्टर है हाला कि ओरिजिनल ही लग रहा है बट यूज किया हुआ है तो फिर भी हम इसी वीडियो में चेक करके देखेंगे तो मैं फिलहाल रखता हूँ उसको साइड में तो चली हम फटा फट इसको अनबॉक्स कर लेते हैं तो गाइस सबसे पहले फोन देखने को मिलेगा तो मैं फोन को उठा लेता हूँ और इस बॉक्स एक्सेसराइस अब देख सकते हैं कि अलग से एक चार्जिंग एडप्टर और एक ओरिजिनल डेटा के विल भी उन लोगों ने बुला था और वो भी दिया है लेकिन गाइस डेटा के विल का कंडिसिंस इतना गंदा होगा मैंने सूचा भी नहीं था तो हम लोगों को इससे कोई मतलब नहीं है चार्ज होना चाहिए ठीक है तो हम चेक करेंगे तो फिलाल मैं रखता हूं इसको साइड में तो चली हम इस बर नजट डालेते हैं इस फोन का फ्यूजिकल कंडिसिंस के उपर तो गाईस आप देख सकते हैं कि कैमरी का जो फ्रेम दे रहा है तो क्लियर भी नहीं हो रहा है तो मैं थोड़ा सा क्लीन कर लेता हूं तो गाईस क्लीन करने के बाद भी मतलब डाट नहीं हट रहा है तो गाईस देख सकते हैं कि फ्रेम में इधर एक डेंस दिखाई दे रहा है और इधर भी एक डेंस है और इधर भी एक डेंस नजरा रहा है है ठीक है और स्वराइट। बात हैं कि सब्सक्राइब है ने हिल develop देख सकते हैं यूद्-अझाइब क्रोट टीब में बड़ान इस सीर्ड़ तर प्रॉल को सब्सक्ता हैं कि नहीं ऊकुर कर तो और वाल गाइस गूट कंडिसेंस में आपको कुछ इस तरीके का ही देखने को मिलेगा तो चलिए हम फटा-फट फ़ोन को वान करके देखते हैं कि अंदर का हर एक चीज सही में ठीक है या नहीं तो चलिए हम इस टेप बाइस टेप चेक कर लेते हैं तो घाइस अब देख सकते हैं कि हमारा फोन वान हो चुका है और यूज करने के लिए रेडी हो चुका है तो मैं इस फोन को लगातार दो तिन घंटे से यूज कर रहे थे तो काफी अच्छा है एक्सपीरियंस दिखने को मिला है तो चलिए मैं आप लोग को सब कुछ इस टेप बाई स्टेप चेक करके दिखा देता हूं तो हम सबसब पहले स्पून का पूर्ट संब बटन को चेक कर लेते हैं तो जैसे की गईस अप देख सकते हैं कि म्यूट बटन एकदम परफेक्टरी के से काम कर रहा है ऐसे कोई प्रावलम नहीं है लाइक अब देख सकते ह हैं इक्दम पर्षय टरीके से काम कर रहा है तो चलिए हम इस यह हमारा इस charger को करेंड में लगा किे कर लेते हैं कि consecrated घर है यह हमारा फोन भी ओके हैं कि नहीं ठीकिल तो गाइस मैंने चार्जर लगा दिये हैं current में, तो देख सकते हैं कि charge हो रहा है, ठीक है, इसमें भी कोई problem नहीं है, एकदम perfectly काम कर रहा है, ओके, तो इस बार हम check कर लेते हैं, इस phone का display को, कि true tone support करता है कि नहीं, तो like अब देख सकते हैं कि true tone का support है, तो इसमें original heat display लगा हुआ है, like अब देख सकते हैं कि true tone का support है, and brightness एकदम अची तरीके से plus minus हो रहा है, इसमें कोई problem नहीं है, तो चलिए हम settings में जाके, इस phone का हर एक चीज को अची तरीके से check कर लेते हैं, तो हम सब सब पहले check करेंगे इस phone का battery health को, तो भाईस अब देख सकते हैं कि maximum capacity 86% है, and उन लोगों ने जितना बोला था, वही same battery health है, ठीक है, तो ठीक ठाक है, बैटरी भी ठीक ठाक ही जा रहा है, मैंने use किया इस phone को 2-3 घंठा लगबग, तो इस बार हम check कर रहते हैं sound quality, त तो इस phone के अंदर आपको dual issue speakers देखने को मिलता है, तो गाईस sound quality बहुत ही अच्छा है, एकदम loudness sound quality है, ठीक है, तो अब सुन सकते हैं, तो गाईस, इस phone का speakers भी बहुत ही बढ़िया है, loudness काफी अच्छे से आ रहा है, तो चलिए हम इस बार इस phone का camera चेक कर लेते हैं, कि proper तरीके से काम करता है कि नहीं, तो लाइक आप देख सकते हैं, कि camera एकदम अच्छी तरीके से open हो चुका है, तो हम इसी phone का box का एक photo ले ल लेता है, इस iPhone 11, लाइक अब देख सकते हैं, कि zoom करने के बाद भी एक भी पिक्सल तूट नहीं रहा है, तो photo quality गाईस, coffee जबदस्त है, आज का दिन में भी, तो हम front camera भी चेक कर लेते हैं, तो मैं अपना एक photo ले लेता हूँ, तो गाईस, front camera quality भी अब देख सकते हैं, कि बहुत ही जबदस्त थे यार, तो चलिए हम इस बार second hand iPhone का सबसे ज्यादा important चीज़ को चेक करके देख लेते हैं, कि ठीक ठाक है कि नहीं, जो है face ID, ओके, तो मैं आप लोगों के सामने ही setup करता हूँ, तो जैसे कि आप लोगों ने देखा कि face ID हमारा fully setup हो चुका है, तो मैं एक बार try करकर दिखाता हूँ, गाईस, आप देख सकते हैं, कि बहुत ही fast काम कर रहा है, एकदम बहुत ही fast है, तो इस बार हम इस phone के अंदर एक sim डालके check कर लेते हैं, कि network connectivity ठीक ठाक तरीके से आता है कि नहीं, ओके तो गाईस हम इस phone के अंदर एक एटल का sim लगा रहे हैं, और इस phone के अंदर आप dual sim यूज़ कर पाएंगे, एक e-sim and एक normal sim, ठीक है, तो गाईस आप देख सकते हैं, कि 4G का network currently आ चुका है हमारा phone में, कि लिए लिए अब देख सकते हैं, तो मैं इस phone का ear speakers का sound quality sound quality अप लोगो सुना के दिखाता हूं, तो मैं like 121 पे call कर लेता हूं, और मैं full volume दे देता हूं, so trust me guys, this phone का ear speaker sound quality काफी जवरदस्त हैं, क्यूंकि मेरे को यहां से सुनाई दे रहा है, एक दम अच्छी तरीकेश है, ओके तो हम इस बार loudness speaker sound quality टेस्ट कर लेते हैं, तो मैं full volume दे चुका हूं, so trust me guys, this phone का ear speaker sound quality and loudness speaker sound quality काफी जवरदस्त है, इसमें कोई भी दिक्कत नहीं है, and मैं this phone को मतलब 2-3 घंठा यूज किया था, सीम लगाके, तो network connectivity मेरे को काफी अच्छा ही मिला है, मैं अप लोग को ऐसे ही example के तोर में दिखा रहा हूं, फोन को विडियो सूट का अटे वक्त, बागी overall guys, network connectivity भी बहुत ही जवरदस्त है, तो चलिए हम बात को लेते हैं, इस phone का price के बारे में, so overall good conditions में, इस phone तो काफी अच्छा ही है, बट guys, कुछ dense and scratch मेरे को दिखाई दे रहा है, इस phone का frame के उपर, so फिर भी overall काफी अच्छा conditions है, मैं बोलूँगा, क्योंकि guys, इस phone का price पड़ा है मेरे को 21,000, जो मेरे को original box and charger भी मिला है, तो उस हिसाब से guys, मैं कहूंगा के deal के हिसाब से, एक use करने के लिए phone ठीक ठाक है, चल जाएगा, तो इस phone को फिर भी मैं कुछ दिन use करूंगा, approximately 10 days, और उसके बाद मैं आप लोगों के लिए एक review लेकर आने वाला हूँ, तो प्लीज वीडियो को लाइक करके हमारा चैनल को सब्सक्राइब कर लिजिए, क्यूंकि हम इसी तरह और भी मज़दार वीडियो लेकर आते रहते हैं आप लोग लिए, तो चलिए गई समय मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में और एक मज़दार वीडियो के साथ, तब तक लिए बाबाइट, टेक क्यार।